हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel teaching job plus में। तो कवर करते हैं पूरी डिटेल, बने रहना है वीडियो के अंत तक मेरे साथ। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ऐसे कैंडिडेट जो मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जैसी को नोटिफिकेशन आए सबसे पहले अपडेट आपको मिले। तो कवर करते हैं बिना देर के ये वीडियो। और नोटिस जो जारी हुआ है ये जारी हुआ है देखिए चौधरी रणवीर सिंह विश्वविद्यालय जींद हरियाणा से, जो कि परमानेंट असिस्टेंट प्रोफेसर की रिक्वायरमेंट है यहाँ से। तो देखिए देख सकते हैं इन्होंने इंडेक्स बनाई है किस पेज पर आपको क्या मिलेगा। तो जो नोटिस जो जारी हुआ था ये जारी हुआ है सत्रह अक्टूबर 2023 को, सत्रह अक्टूबर 2023 को जारी हुआ है। तो देख सकते हैं डेट ऑफ पब्लिश हुई है सोलह अक्टूबर को और जो ओपन डेट्स है यानी कि आप इसको अप्लाई कर सकते हैं सत्रह अक्टूबर 2023 से। और क्लोजिंग डेट की बात करें तो सात नवंबर 2023 रहेगी। और लास्ट डेट रीप्रिंट की बात करें, online application along with the request document the upload the candidate the online portal only registered post speed post by hand. तो देख सकते हैं आपको पहले डॉक्यूमेंट्स ऑनलाइन करेंगे तो आपको जो है उस पर डाउनलोड डॉक्यूमेंट्स जो है अपलोड करना है और अपलोड करने के बाद में फॉर्म की जो हार्ड कॉपी निकलेगी उसको आपको जो रजिस्ट्रार होगा उस पर आपको स्पीड पोस्ट के माध्यम से या बाई हैंड के माध्यम से भेज देना है। तो ये बात समझ में आ गई होगी। और आपको जो है आपको मेल और जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो सही होना चाहिए क्योंकि लॉगिन आईडी बनेगी उसकी। तो देख सकते हैं subject wise details verified of the teaching post of the under teaching post assistant professor. तो परमानेंट पोस्ट है असिस्टेंट प्रोफेसर की एकेडमी लेवल टेन के हिसाब से आपकी सैलरी रहने वाली है सत्तावन हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ। अब देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं केमिस्ट्री की। तो एमएससी केमिस्ट्री में पोस्ट कोड की बात करें तो फोर्टी है और नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो देखिए चार पोस्ट हैं जिसमें से जनरल की एक है, एक ई डब्ल्यू एस की है, एक जनरल ए एस एम की है और एक ओ बी सी की है। कॉमर्स में एम कॉम में टोटल अगर पोस्ट कोड की बात करी जाए तो फोर्टी वन है और टोटल चार पोस्ट हैं, तीन जनरल की और एक एस सी की है। कंप्यूटर साइंस एप्लीकेशन में एम सी ए में और पोस्ट कोड है फोर्टी टू, टोटल टू पोस्ट हैं, एक पी डब्ल्यू डी की है और एक ओ बी सी की है। इकोनॉमिक्स एम ए इकोनॉमिक्स होना चाहिए, पेपर कोड है फोर्टी थ्री और टोटल टू पोस्ट हैं, एक जनरल की और एक ई डब्ल्यू एस की है। एजुकेशन में एम ए और पोस्ट कोड जो है फोर्टी फोर और टोटल फोर पोस्ट हैं, एक जनरल की, दो एस सी की और एक बी सी की है। देख सकते हैं हिस्ट्री में एम ए हिस्ट्री और जो पोस्ट कोड है वो फोर्टी सिक्स है, टोटल तीन पोस्ट हैं, दो जनरल की हैं और एक बी सी की है। मैनेजमेंट में एम बी ए में बात करें और पोस्ट कोड की बात करें फोर्टी सेवन है, टोटल दो पोस्ट हैं जनरल और एक बी सी की है। मैथमेटिक्स में M S C mathematics post code जो है फोर्टी एट है, टोटल फोर पोस्टें हैं, P W D, O H, general और एक एस सी की है। फिजिकल एजुकेशन की बात करें बी पी एड और एम पी एड की और पोस्ट कोड की बात करें फोर्टी नाइन, टोटल जनरल की पोस्ट है एक। साइकोलॉजी की बात करें तो एम ए साइकोलॉजी फिफ्टी कोड है और टोटल तीन पोस्ट हैं, एक एस सी की, एक जनरल की और एक पी डब्ल्यू डी की है। तो ये बात रही असिस्टेंट प्रोफेसर की। अब डिटेल कवर करते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर की। तो असिस्टेंट प्रोफेसर इलेवन थर्टी के हिसाब से आपकी सैलरी रहने वाली है एक लाख चौवालीस हज़ार रुपये। तो देख सकते हैं इंग्लिश में एमए इंग्लिश में और पोस्ट कोड फिफ्टी वन है। टोटल एक पोस्ट है जनरल की, हिस्ट्री में एमए हिस्ट्री और पोस्ट कोड है फिफ्टी टू, एक पोस्ट है। मैथमेटिक्स एमएससी मैथमेटिक्स फिफ्टी थ्री और टोटल पोस्ट है एक। और फिजिकल एजुकेशन एमपीएड और बीपीएड में और पेपर कोड है, पोस्ट कोड है फोर्टी फाइव, टोटल दो पोस्ट हैं, एक जनरल की और एक ई डब्ल्यू एस की है। साइकोलॉजी एम एस साइकोलॉजी में फिफ्टी फाइव जो है पोस्ट कोड है और एक पोस्ट है। अब बात करते हैं देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को आप जानते हो क्या रहने वाला है, उसकी जिक्र हम बाद में करेंगे। तो सबसे पहले हम इसकी एप्लीकेशन फ़ीस की डिटेल कवर कर लेते हैं। तो जनरल कैटेगरी ईएमएस और ईएसपी टोटल जो फीस रहेगी वो दो हज़ार रुपये रहेगी। और female for general category Haryana state only, जो फीमेल हैं जनरल कैटेगरी में आती हैं वो भी हरियाणा से, तो उनके लिए फीस जो रहेगी एक हज़ार रुपये रहेगी। Candidate S C, B C A, B C B और E W S category Haryana और स्टेट ओनली, उनके पाँच सौ रुपये फीस रहेगी। और candidate of different rate category of Haryana state only nil fees है, कोई फीस उन्हें नहीं देनी है। तो देख सकते हैं आप कैटेगरी वाइज उन्होंने डिवाइड करके नीचे दिखाया है। अब मैं आपको ले चलता हूँ एप्लीकेशन फॉर डिटेल कवर हो गई। क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो देखिए ऐसे कैंडिडेट जो पीजी हैं, नेट हैं, तो आप इसमें एलिजिबल अप्लाई करने के लिए, ठीक है। अगर पीएचडी तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके पास है, या एसोसिएट प्रोफेसर की बात करें तो एट ईयर का एक्सपीरियंस है आपके पास, चार पाँच रिसर्च पेपर आपने पब्लिश कराए हों तो आप एसोसिएट प्रोफेसर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। तो बाकी इसको आप जो है आराम से इस पीडीएफ को रोक रोक कर देख सकते हैं। अब मैं आपको ले चलता हूँ सीधे कि एकेडमिक रिकॉर्ड जो है कैसे बनाएंगे और ये जो है यूजी यूजीसी रेगुलेशन दो हज़ार जो अट्ठारह है उसको कैसे जारी करेंगे, मैं आपको वो दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो वीडियो का अंत तक बने रहना है। देखिए इसका सब क्राइटेरिया चल रहा है, क्या क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो यह है देखिए यूजीसी रेगुलेशन दो हज़ार अट्ठारह, जिसकी मैं जिक्र हमेशा हर वीडियो में जो Assistant professor की भर्ती आती है तो उन सब में जिक्र मैं करता रहता हूँ। तो देखिए ग्रेजुएशन में अगर आपकी जो परसेंटेज है अस्सी एवं जो है, अगर अस्सी और हंड्रेड के बीच में तो आपको जो है पंद्रह मार्क्स मिलेंगे, और साठ से और अस्सी के बीच में तो आपको तेरह मार्क्स मिलेंगे, और पचपन से साठ के बीच में तो आपको टेन मार्क्स मिलेंगे, और पैंतालीस से पचपन के बीच में तो आपको पाँच मार्क्स मिलेंगे। पोस्ट ग्रेजुएशन की अगर बात करते हैं तो आपकी जो परसेंटेज है अस्सी से एबव है तो आपको ट्वेंटी फाइव मार्क्स मिलेंगे, अगर साठ और अस्सी के बीच में तो आपको ट्वेंटी थ्री मिलेंगे, और एस सी और फिफ्टी, फिफ्टी और पचास के बीच में तो आपको साठ सॉरी बीस मार्क्स मिलेंगे। एम फिल अगर आप हैं तो साठ परसेंट से तो सेवन मार्क्स मिलेंगे, और पचपन से और साठ के बीच में तो आपको फाइव मार्क्स मिलेंगे। पी एच डी यहाँ पे तो तीस मार्क्स मिलेंगे, नेट और जे आर एफ आप दोनों हैं तो सात मार्क्स मिलेंगे, नेट है तो फाइव मार्क्स मिलेंगे, नेट और स्लेट है सेट और स्लेट है तो तीन मार्क्स मिलेंगे। रिसर्च पेपर के पब्लिश के, यानी कि दो, एक रिसर्च पेपर के दो मार्क्स हैं, पांच रिसर्च पेपर आपने पब्लिश कराया तो दस टेन मार्क्स हो जाएंगे। टीचिंग एक्सपीरियंस है आपको फाइव ईयर का मिलेगा, और two year two per year two अंक पर ईयर का जो है एक्सपीरियंस रहेगा, और आपने जो नेशनल लेवल पर कोई सेमिनार किया होगा तो वो रहेगा, तो देख सकते हैं। और बाकी एम फिल और Plus पी एच डी है तो तीस मार्क्स मिलेंगे, जे आर एफ नेट सेट हो तो आपको सात मार्क्स मिलेंगे, एंड अवार्ड कैटेगरी तीन मार्क्स मिलेंगे। तो देखिए अकेडमिक स्टोर जो है स्कोर जो आपका अस्सी मार्क्स का रहेगा, रिसर्च पब्लिकेशन टेन मार्क्स का रहेगा, टीचिंग एक्सपीरियंस टेन मार्क्स का रहेगा। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो यही इसी हिसाब से आपकी जो है जो है अकेडमिक बनेगी, तो दे सकते हैं। और इन्होंने हाई स्कूल इंटर का भी इसमें प्रेस करके दिया भी, देखो क्या क्या रिसर्च प्रोफार्मा आपकी पर रही है या एकेडमिक जो रिकॉर्ड है, बैकग्राउंड वो कैसा है आपका परसेंटेज के हिसाब से, तो उस हिसाब से भी एकेडमिक में आपको फ़ायदा मिल सकता है। तो आई होप मेरी वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि आपको जैसे ही डाउनलोड करेंगे इस फॉर्म को आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड कर फिल करने के बाद में आप देख सकते हैं आपको इन्होंने दे रखा है कैसे कैसे आपको क्या करना है, ये पूरा इस तरह से दे रखा है कि कैसे कैसे आपको भरना है। तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी, आई होप मेरी वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, दोस्तों में शेयर कर देना है, ताकि जैसी कोई नोटिफिकेशन है सबसे पहले अपडेट आपको मिले।